मैं भारत को भरतियता की माननिता के आधार पर उसे खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ साबुन मत खरीदो बहुत फाल्तू खर्चा एक साबुन 15 रुपय का 100 ग्राम आता है देड़ सो रुपय किलो तो काजू आता है काजू खालो तो अच्छा है तो आप बोलो के नहाएं कैसे फोकट में नहाओ ना बिना साबुन के बिना साब उनके कैसे नाते मालूम है घर में तौलिया है तौलिया उसको पानी में भिगो लो निचोडो और खूब कसके रगडो और पानी से नहा लो कोई खर्चा ने फिर आप कहेंगे पसीने की बद्बू आती है उसके लिए दूसरा रास्ता बता दो नीबू का छिलका है न जिसका रस निकाल दिया उसको उल्टा करके खूब रगडो शरीर में पानी से नहा लो एकदम खुश्बू आती है और नहाने का एक तरीका बताता है अपने देश में एक महाशिवरात्री तिवहार आता है शंकर जी को उस दिन इस्नान कराते है किस से दूट से कि लाइफ बॉई से पता है शंकर जी लक्स लगाते है नहीं ना शंकर जी दूट से नहाते है क्यों सोचा कभी क्यों मैंने सोचा ये शंकर जी दूट से क्यों नहाते है भक्त लोग साब उन से नहाते हैं भगवान जी को दूद से नहलाते हैं दूद से इसलिए नहाते हैं कि दूद सबसे अच्छे तरीके से शरीर का मैल निकालता है दूद को हम लोग विज्ञान की भाषा में कहते हैं Best Quality Cleansing Agent सफाई करने वाला आप एक दिन ऐसा करना दूद लेना थोड़ा कच्छा उसको चहरे में लगाना फिर रूई से चहरे को पोचना रूई एकदम काली काली हो जाए कैसे आपने दूद लगाया गंदगी सब बाहर आ गई रूई से पोच्छा रूई पे आ गई बने गंदगी निकालने का काम दूद करता है तो शरीर में भी दूद लगाएं गंदगी निकल जाएगी आप बोलेंगे बड़ा खर्चा होगा साबुन से कम खर्चा होता है दूद से नहाने में मैं बहुत बार नहा के देखा दो तीन चमच दूद लगता है उसको शरीर में मालिश कर लो तेल की तरह से फिर पानी से नहा लो गंदगी सब निकल जाती है और दूद से नहाओ न तो तूचा एकदम मुलाइम रहती है सौफ्ट रहती है और जिनकी तूचा मुलाइम है नरम है उनको कभी फेर और लवली नहीं लगानी पड़ती तो उसका भी खर्चा बचेगा और पाउडर वाउडर भी मत लगाओ आप बोलेंगे क्यों हम जब पाउडर लगाते हैं न तो शरीर के छोटे छोटे रोम छिद्र हैं पसीना निकालने वाले वो सब बंद हो जाते हैं पाउडर भर जाता है उनमें फिर बीमारी शरू हो जाएगी जो ज़्यादा पाउडर लगाएंगे कील मुहासे भी उनको ही आते हैं क्योंकि कील मुहासे का कच्रा निकलने के लिए जो छिद्र हैं वो बंद हो जाते हैं मतलवा